किसानों के क्रिशी कानूनों के खिलाफ चल रहे आंदौलन को लेकर दिल्ली की छोटी बड़ी सीमाएं सील होनी शुरू हो गई है आपको बता दें कि दिल्ली से सटी कई छोटी बड़ी सीमाओं को सील कर दिया गया है और कईयों पर आवा जाही समित कर दिया गया है इसी क्रम में गाजीपूर बॉर्डर बंद करा दिया गया है आंदोलन को ध्यान में रखते हुए सिंधू, लामपूर, ओचंदी, साफियाबाद, पियाओ, मनियारी और सबॉली बॉर्डर भी सील कर दिये गए है NH44 पर दोनों तरफ से आवाजाई बंद है गाजियाबाद से दिल्ली आने वाले ट्रैफिक को पूरी तरह से रोक दिया गया है वही दिल्ली आने वाले लोगों को अपसरा बॉर्डर से गुजरने की सलाह दी गई है बताय जा रहा है कि टीकरी और जहरोंदा बॉर्डर भी सील है जटीकरा और बदोस राय बॉर्डर केवल दोपईया और हलके वाहनों के लिए खुला है आपको यहां यह भी बता दें कि मुकर्बा चोक से सिंधू बॉर्डर तक बसो का आवा गमन बंध होने की वज़े से करीब 20 किलो मिटर के दाइरे में पूरे दिन अफरा तफरी का माहूल रहा दोपहर बाद केवल स्पेशल ड्यूटी की बसों को छोड़ कर बाइपास तक के लिए कोई भी बस सेवा नहीं थी इस वज़े से शाम पांच से रात करीब 8 बज़े तक यात्रियों को दिल्ली की तरफ लोटने में भी काफी खर्च करने के बाद भी 8 या 10 किलो मिटर या उससे भी अधिक पैडल चलना पड़ा बोडर से पहले ही बसों के रूट डाइवर्ट करा दिये गए थे इस वज़े से यात्रियों को ओटो ए रिक्षा कैब की सवारी से थोड़ी राहत मिली इस वरान भी सड़क पर भारी जाम की वज़े से यात्रियों को गंतव्य तक पहुचने में डेड़ घंटे तक की देरी हुई हाला कि लोगों को गंतव्य तक पहुचने में तीन से पांच गुना अधिक रुपए खर्च करने पड़े उन्वाट इचि कर सक्के इसे याम का बड़े यद्य तक की घुचने पहुचने में तक हो खर्च करने में तक की बड़े झाल झाल आपके लिए बैल आइकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को ख्लिक करें, आपके बैल खाग करें. रहने वाल.